हेलो क्लास सेवेंथ, आज आप मैथ में स्टडी करेंगे एक्सरसाइज 2.2। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है आपका, सिंप्लीफाई द फॉलोइंग। ओके, तो आपको दिख रहा होगा कि ये फ्रैक्शन का क्वेश्चन है, फ्रैक्शन का Addition है। ओके, तो इसको आप कैसे करते हैं, seven plus six by nine, denominator कुछ नहीं दिया तो आप यहाँ पे अपॉन वन ले सकते हैं। उसके बाद क्या लेते हैं, एलसीएम, देन वन से नाइन में डिवाइड करते तो आपको मिलता है नाइन, और नाइन से सेवन मल्टीप्लाई कर दिया तो हो गया सिक्सटी थ्री। ऐसे ही सेकंड फ्रैक्शन के साथ करते हैं तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सिक्स। अब आप ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, sixty nine by nine, cancel कर सकते हैं तो कितना हो जाएगा यहाँ ट्वेंटी थ्री। अब आप इसे मिक्स फ्रैक्शन में सॉल्व करें, चेंज करेंगे तो seven whole two by three हो गया। ओके, ऐसे सब्ट्रैक्ट अगर आप करते हैं कितना है, five minus two by three, तो फाइव के में डिनोमिनेटर नहीं है, अपॉन वन ले लिया, एलसीएम लिया, मिला आपको थ्री, फिर यहाँ थ्री फाइव जा कितना हो जाएगा फिफ्टीन, और यहाँ टू वन जा टू। देन सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना मिलेगा आपको थर्टीन बाई थ्री, और इसे आप मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो फोर टाइम्स आएगा और वन बचेगा, वन बाई थ्री। ओके, ऐसी क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपका कुछ इस तरीके से हो जाएगा, five whole three by seven plus four whole one by two plus seven whole three by seven. पहले आप इसे इम्प्रॉपर में चेंज कर दीजिए तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और थ्री हो जाएगा thirty eight by seven. Then second fraction four two जा eight one nine by two, and third fraction हो जाएगा सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन थ्री करेंगे फिफ्टी टू बाई सेवन। अब आप यहाँ पे अगर एलसीएम लेते हैं तो एलसीएम कितना आएगा आपको फोर्टीन, तो टू टाइम जाएगा, सेवन से डिवाइड करते हैं सेवन से एलसीएम में तो कितना आएगा टू, और टू से यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना हो जाएगा एट टू जा सिक्सटीन, थ्री टू जा सिक्स वन सेवन सेवेंटी सिक्स, ऐसे यहाँ सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री हो जाएगा, और यहाँ पे टू टाइम आएगा सेवन से अगर फोर्टीन में डिवाइड करते हैं और टू से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी टू में तो आपको मिलेगा वन हंड्रेड फोर, और आप इसे क्या करेंगे ऐड कर देंगे तो four three seven seven six आपका हो गया थर्टीन, और फिर सिक्स सेवन थर्टीन और वन फोर्टीन और यहाँ one one two, okay upon fourteen. अब आप इसे क्या करेंगे मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे। तो जब आप इसे मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो क्या मिलेगा फोर्टीन होल सॉरी सेवनटीन होल आएगा। यहाँ देखिए साइड में कॉर्नर मैंने डिवाइड किया हुआ है, वहीं से मैं राइट कर रहा हूँ। सेवनटीन होल, ये रिमाइंडर कितना है फाइव, तो आप फाइव बाई फोर्टीन राइट कर देंगे। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिंप्लीफाई। ओके, तो यहाँ पे three whole one by five plus two whole one by ten minus one whole one by two then one by four. इसे चेंज कर लेते हैं, फाइव थ्री जा fifteen one sixteen by five then twenty one by ten then three by two और minus one by four same. अब आप यहाँ पे अगर एलसीएम लीजिए तो एलसीएम कितना आएगा, ट्वेंटी हो जाएगा यहाँ पे आपका एलसीएम। ओके, ट्वेंटी राइट कर दिया। और फाइव से अगर ट्वेंटी में डिवाइड करते तो कितना मिलता है फोर, सिक्सटीन फोर जा कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, ऐसे टेन टू जा ट्वेंटी तो यहाँ फोर्टी टू हो जाएगा, और टू टेन जा ट्वेंटी, टेन टाइम है तो टेन थ्री जा कितना हो जाएगा, टेन थ्री जा थर्टी, then four से करते तो फाइव। ओके, जो पॉजिटिव नंबर है आप उसे ऐड कर लीजिए, जो निगेटिव नंबर है उसे आप ऐड कर लीजिए। तो यहाँ इन दोनों, ये पॉजिटिव है आप इसको ऐड करेंगे और इन दोनों को ऐड करेंगे तो जब टू फोर कितना हो गया सिक्स और सिक्स फोर कितना हो गया टेन, और जब निगेटिव नंबर को आप ऐड करते तो आंसर आपका निगेटिव होगा, इसलिए कितना आएगा minus thirty five by twenty. अब आप इसे सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो सिक्स माइनस फाइव करेंगे वन और टेन माइनस थ्री करेंगे सेवन बाई ट्वेंटी। चेंज कर दीजिए आप इसे मिक्स फ्रैक्शन में तो थ्री टाइम जाएगा सिक्सटी हो जाएगा, इलेवन बचेगा, इलेवन बाई कितना हो गया twenty. Okay, next question number three देख, क्वेश्चन नंबर थ्री है फाइंड द डिफरेंस, तो आपको सब्ट्रैक्ट करना है। ओके, तो कितना है three whole three by ten minus one whole seven by fifteen. तो यहाँ पे इसे चेंज कर दीजिए इम्प्रॉपर में, टेन थ्री जा थर्टी, थर्टी थ्री बाई टेन, और यहाँ पे फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन सेवन कितना हो जाएगा आपका twenty two, twenty two by fifteen. Okay, then after you will take LCM, LCM will be thirty. Okay, and when you will divide by, uh, ten in thirty you will get three. Okay, three से मल्टीप्लाई कर दीजिए थर्टी थ्री में, you will get ninety nine. Same as here, two जा थर्टी थ्री एंड then, uh, to जा फोर्टी फोर। ओके, सब्ट्रैक्ट करिए तो कितना हो जाएगा फिफ्टी फाइव बाई थर्टी। अब आप इसे कैंसिल कर सकते हैं फाइव से, फाइव सिक्स जा एंड फाइव इलेवन जा। ओके, then eleven by six, और आप इसे अब, अ, उसमें चेंज कर दीजिए, अ, मिक्स फ्रैक्शन में, तो one whole five by six. Okay, ऐसे question number two you will do yourself. Question number four, तो देखिए क्या कह रहा है, what should be added to seven three by five to get sixteen. अगर आप इसे इजिली बोले तो क्या यहाँ पे हो सकता है कि, अ, सिक्सटीन में आप क्या ऐड करें, सॉरी Seven whole three by five में क्या ऐड करें कि सिक्सटीन हो जाए। तो यहाँ पे अगर हम थोड़ा सा क्वेश्चन को सिंपली वे में करें कि टू में हम क्या ऐड करें कि कितना हो जाए, टेन हो जाए, तो आप बोलेंगे एट। अब ये एट कैसे आया आपके पास, जबकि कितना था टू और टेन था, तो आपको क्या करना पड़ेगा, टेन माइनस टू करना पड़ेगा, इससे आपको मिल जाएगा एट। ओके, that mean यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हैं सिक्सटीन माइनस ये required number equal to required number equal to sixteen minus seven whole three by five. Okay, तो आप यहाँ पे पॉइंट वन ले सकते हैं, सिक्सटीन बाई वन, और इसे चेंज कर दीजिए इम्प्रॉपर में, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और थ्री आपका हो जाएगा thirty eight by five. Okay, अब एलसीएम लेंगे तो यहाँ फाइव और सिक्सटीन फाइव ज़ा कितना हो जाएगा एट्टी, और यहाँ थर्टी एट सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो कितना आ जाएगा आपका फोर्टी टू बाई फाइव। आप इसे चेंज कर दीजिए मिक्स में, फाइव एट ज़ा forty, eight whole two by five. Okay, ऐसे क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या कह रहा है कि which fraction is greater. First है थ्री बाई एट और सेकंड क्या है आपका फाइव बाई सिक्सटीन। ओके, तो थ्री बाई एट और फाइव बाई सिक्सटीन, यहाँ डिनोमिनेटर का अगर आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आपको कितना मिलेगा, सिक्सटीन मिलेगा। ओके, तो थ्री बाई एट राइट करेंगे और इस एट से सिक्सटीन में यहाँ पे एलसीएम में डिवाइड करेंगे तो आपको कितना मिलेगा टू। तो टू से आप ऊपर नीचे दोनों मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसे यहाँ पे फाइव बाई सिक्सटीन राइट करेंगे और सिक्सटीन से अगर सिक्सटीन में डिवाइड करते तो आपको मिलेगा वन, मतलब आपको यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करना है। तो ऊपर देखिए यहाँ थ्री टू जा कितना हो गया सिक्स और एट टू जा सिक्सटीन। ओके, और यहाँ पे फाइव वन जा फाइव और यहाँ पे सिक्सटीन। अब इन दोनों को अगर आप कंपेयर करेंगे तो फर्स्ट वाली फ्रैक्शन देखिए आपको ग्रेटर आ रही है, तो यहाँ पे आप राइट करेंगे because six by sixteen is greater than five by sixteen, तो देयरफॉर सिक्स बाई सिक्सटीन तो क्वेश्चन में है नहीं, क्वेश्चन में क्या थ्री बाई एट, तो आप क्या राइट करेंगे three by eight is greater than five by sixteen. Okay students, अब then question number six, question number six है आपका Mukta studies for two whole one by five hour at home and watch television one by three an hour. How much time does she spend on study and watching television? तो टोटल कितना टाइम स्पेंड कर रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, Addition करेंगे तो total spend time, total spend time equal to two whole one by five plus one by three. आप इसे चेंज कर दीजिए, फाइव टू ज़ा टेन और one eleven by five plus one by three. LCM लेते हैं तो कितना आएगा फिफ्टीन, और यहाँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, इजी मेथड। इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री एंड फाइव वन जा फाइव, ऐड किया तो कितना है थर्टी एट बाई फिफ्टीन। अब आप इसे डिवाइड करेंगे, मतलब मिक्स में जब आप चेंज करेंगे तो टू टाइम्स आएगा, फिफ्टीन टू जा थर्टी एट रिमाइंडर बाई फिफ्टीन, यानी total spend time equal to two whole eight by fifteen. Okay, ऐसे क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए क्या, the cost of a chair fifty whole one by two and the table, okay कितना forty whole one by four, what is the total cost of chair and table. तो आप इसे ऐसे राइट कर सकते हैं, पहले इसे इरेज करना होगा, तो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे इरेज कर दिया। ओके, पहले आप क्वेश्चन ऐसे नोट कर लिया करें तो ज्यादा अच्छा होता है। Cost of chair, cost of chair equal to rupees fifty whole one by two, then cost of table equal to rupees forty nine whole one by four. Okay, तो टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट कितना हो जाएगा, rupees fifty whole one by two plus rupees forty nine whole one by four. Okay, अब इसे अगर आप शॉर्ट मेथड से करना चाहें तो देखिए क्या होता है, ये फिफ्टी और फोर्टी नाइन आप वन ब्रैकेट में राइट कर दीजिए, पहले फोर्टी नाइन हो गया, चलिए कोई बात नहीं है, plus one by two then one by four. Okay, अब आप इसे अगर सॉल्व करते हैं तो आपने राइट कर लिया, अब यहाँ पे आप इसे ऐड करेंगे तो कितना आएगा नाइन्टी नाइन प्लस, और इसे अगर आप सॉल्व करते हैं तो कितना हो जाएगा, फोर टू का एलसीएम फोर आएगा और यहाँ पे टू हो गया और यहाँ पे वन, कितना हो गया ninety nine plus three by four. तो इस यहाँ से बस आप प्लस रिमूव कर दीजिए और यही इसका आंसर हो जाता है ninety nine whole three by four. तो ये काफी आपके लिए इजी पड़ जाएगा। ओके, अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या है, a bag contain twelve whole one by two K G of flour, ten K G of flour was lost through a hole in the side. मतलब एक बैग में ट्वेल्व एंड हाफ के जी आटा था, तो उसमें से क्या हुआ टेन के जी आपका फ्लोर लॉस्ट हो गया, मतलब एक होल से बाहर गिर गया, तो कितना बचता है, तो यहाँ पे आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे और आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो ये क्वेश्चन आप खुद सॉल्व करेंगे और आंसर शीट से मैच कर लेंगे। Okay students.